देवशेईने एकदशी जिसे आशडी एकदशी या पदमा एकदशी भी कहा जाता है। ये एकदशी आशड महने की शुकल पक्ष में आती है। इस दिन से भगवान विश्नु चार महने की अवधी के लिए योग निद्रा की स्थिति में प्रवेश करते हैं। जो चतुर मास अवधी की शुरुआत को चिन्नित करती है। आईए जानते हैं देवशेईने आशडी एकदशी की कथा। दोस्तो अगर अभी तक आपने हमारे चाइनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल कर लिजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन्स आप तक पहुँचते रहे। धर्मराज युदिष्ठिर ने कहा, हे केशव, आशड शुकल एकदशी का क्या ना एक समय नारज जी ने ब्रह्मा जी से यही प्रश्न किया था, तब ब्रह्मा जी ने उत्तर दिया कि है नारज, तुमने कलियोगी जीओ के उद्धार के लिए बहुत उत्तम प्रश्न किया है, क्योंकि देवशेनी एकदशी का व्रत सब व्रतों में उत्तम है, इस व्रत के क करने से भगवान विश्णु प्रसन्न होते है इसे का दशी का नाम पद्मा है अब मैं तुमसे एक पौरानिक कथा कहता हूँ तुम मन लगा कर सुनो सूर्य वन्ष में मानधाता नाम का एक चक्रवर्ती राजा है जो सत्यवादी और महान प्रता पिता वो अपनी प्रजा का पुत्र की भाती पालन किया करता था उसकी सारी प्रजा धन धन्य से भरपूर और सुखी थी उसके राज्य में कभी अकाल नहीं पढ़ता था एक समय उस राजा के राज्य में तीन वर्ष तक वर्षा नहीं हुई और अकाल पढ़ गया प्रजा अन्न की कमी के कारण अत्यं तो दुखी हो गई अन्न न होने से राज्य में यग्य बंद हो गए एक दिन प्रजा राजा के पास जाकर कहने लगी कि हे राजा सारी प्रजा त्राही त्राही पुकार रही है क्योंकि समस्त विश्व की स्रिष्टी का कारण वर्षा है वर्षा के अभाव से अकाल पढ़ ग कि आप लोग ठीक कह रहे हो वर्षा से ही अन्न उत्पन्न होता है और आप लोग वर्षा न होने से अत्यंत दुखी हो गए हो मैं आप लोगों के दुख को समझ सकता हूं ऐसा कहकर राजा कुछ सेनाल साथ में लेकर वन की तरफ चल दिया वो अनेक रुशियों के आश्रम म करता हुआ अंत में ब्रह्मा जी के पुत्र अंगीरा रिशी के आश्रम में पहुचा वहां राजा ने गोडे से उतर कर अंगीरा रिशी को प्रणाम किया मुनी ने राजा को आशिर्वात देकर कुश्यलक्षेम के पश्चात उनसे आश्रम में आने का कारण पूछा राज प्रजा के पापों के प्रभाव के कारण प्रजा को कष्ट होता है। ऐसा शासरों में कहा है। जब मैं धर्मानुसार राज्य करता हूं तो मेरे राज्य में अकाल कैसे पढ़ गया। इसके कारण का पता मुझे अभी तक नहीं चला। अब मैं आपके पास इसी संदे को कि है राजन। ये सत युग सब युगों में उत्तम है। इसमें धर्म को चारो चरन सम्मिली थे। अर्थात इस युग में धर्म की सबसे अधिक उन्नती है। लोग ब्रह्मा की उपासना करते हैं और केवल ब्राह्मनों को ही वेद पढ़ने का अधिकार है। ब्राह्मन ही यदि आप प्रजा का भला चाहते हो तो उस शुद्र का वद कर दो। इस पर राजा कहने लगा कि महाराज मैं उस निरपराद तपस्या करने वाले शुद्र को किस तरह मार सकता हूँ। आप इस दोश से छूटने का कोई दूसरा उपाय तो बताईए। तब रिशी कहने लग और प्रजा सुख प्राप्त करेगी क्योंकि इस एकादशी का व्रत सब सिध्यों को देने वाला है और समस्तो उपद्रों का नाश करने वाला है। इस एकादशी का व्रत तुम प्रजा सेवक तथा मंत्रियों सहित करो। मुनी के इस वच्चन को सुनकर राजा अपने नग को वापस आया और उसने विधी पूर्वक पदमा एकदशी का व्रत किया उस व्रत के प्रभाव से वर्षा हुई और प्रजा को सुख पहुच गया अतह इस मास की एकदशी का व्रत सब मनुष्यों को करना चाहिए ये व्रत इस लोक में भोग और परलोक में मुक्ति को देने वाला है इस कथा को पढ़ने और सुनने से मनुष्य के समस्त पापों का नाश होता है ब्रह्मा वईर्वत पुरान में देवशहिनी एकदशी के विशिश महात्म्य का वर्नन किया गया है इस व्रत से प्रानी के समस्त मनों कामनाय पूर्ण होती है और व्रत करने से सारे पा विधि पूर्वक करे तो महाफल प्राप्त होता है तो ये थी देवशेने आशाड़ी एकादशिवरत की कथा दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और ये वीडियो सभी तक शेयर करे ताकि हर कोई इस कथा को जान सके